हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल KT CLASSES में। तो आज हम लोग हिंदी बुक के पांचवें लेसन का ऑब्जेक्टिव करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल वाले घंटी को दबा लीजिएगा ताकि कि नोटिफिकेशन आपको नेक्स्ट वीडियो का मिल जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन रोज का, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय द्वारा लिखी हुई कहानी कौन सी है? तो वो जो कहानी है वो रोज है। अज्ञेय मूलतः क्या है? तो अज्ञेय एक कहानीकार हैं। अज्ञेय जी ने इंटर कहाँ से किया था? तो अज्ञेय मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से किए थे। अज्ञेय जी की पहली कहानी कब प्रकाशित हुई थी? 1924 ईस्वी को। महेश्वर की पत्नी का नाम क्या है? तो महेश्वर की पत्नी का नाम मालती है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन, अज्ञेय जी की कौन सी कहानी गैंग्रीन शीर्षक से प्रसिद्ध है? तो रोज कहानी। इसके बाद सातवां नंबर, लेखक कितने वर्ष बाद मालती से मिलने आया था? तो चार वर्ष के बाद। मालती के पति किस बीमारी का ऑपरेशन करके आया था? गैंग्रीन। मालती के पति का नाम क्या था? महेश्वर। भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा अज्ञेय जी को कौन सा पुरस्कार मिला था? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। इसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन, अज्ञेय जी ने घर में किस हस्तलिखित पत्रिका का संपादन किया था? आनंद बंधु। अज्ञेय जी की पहली कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? पत्रिका सेवा। महेश्वर कौन सा फल लेकर आया था? तो आम। रोज कहानी का कौन सा पात्र डॉक्टरी पेशे से जुड़ा है, जुड़ा था? महेश्वर। अज्ञेय जी ने कितनी वर्ष की उम्र में कविता लिखना शुरू किया था? दस वर्ष की उम्र में। मालती का पति क्या है? तो मालती का पति डॉक्टर है। इसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन की तार सप्तक के संपादक कौन हैं? तो अज्ञेय जी हैं। अज्ञेय किस वाद से संबंधित है? तो अज्ञेय प्रयोगवाद से संबंधित हैं। इसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन, अज्ञेय किस वाद से संबंधित है? तो प्रयोगवाद से संबंधित है, अभी हमने बताया। इनमें अज्ञेय का नाटक कौन है? तो उत्तर प्रियदर्शी। गैंग्रीन इनमें से किससे संबद्ध है? बीमारी से। मालती महेश्वर की संतान का क्या नाम है? टिट्टी। नदी के द्वीप किसकी रचना है? नदी के द्वीप अज्ञेय की रचना है। अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ था? तो वो था कितनी नावों में कितनी बार, कितनी नावों में कितनी बार। फिर चौबीस नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ पे अज्ञेय का जन्म हुआ था, तो अज्ञेय का जन्म सात मार्च 1911 को हुआ था। अज्ञेय के पिता का नाम क्या था? डॉक्टर हीरानंद शास्त्री, डॉक्टर हीरानंद शास्त्री। फिर छब्बीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, कौन सी पुस्तक अज्ञेय की है? तो वो है हरिबास पर क्षणभर। कौन सी रचना अज्ञेय की नहीं है? तिरिछ। रोज कहानी की नायिका कौन है? मालती। रोज कहानी में अतिथि बनकर आता है मालती के दूर के रिश्ते के भाई। रोज कहानी कितने घंटे की कितने खड़कन के साथ समाप्त होती है? ग्यारह। ग्यारह, ये बहुत ही vvi है, समझ लीजिए। इसके बाद कौन सी कृति अज्ञेय की नहीं है? तो वो पल्लव। इसके बाद कौन सी कृति अज्ञेय की है? तो नदी के द्वीप। रोज इनमें से क्या है? तो रोज एक कहानी है। उत्तर प्रियदर्शी नाटक के नाटककार हैं अज्ञेय। शेखर एक जीवन किस विद्या की कृति है? उपन्यास, उपन्यास। इसके बाद छत्तीस नंबर क्वेश्चन, अज्ञेय की माँ का नाम था। अज्ञेय की माँ का नाम था बेंती देवी। रोज कहानी की नायिका है मालती। रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन है? तो रोज कहानी शीर्षक के लेखक हैं अज्ञेय। तो ये आपके कुछ ऑब्जेक्टिव रहे थे thirty eight V V I objective lesson five का। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है पाँच लेसन, lesson 5 का। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप लोग इसे याद कीजिएगा, मैं इसका PDF डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।